Childhood-characteristics. स्टूडेंट्स, आज का हमारा विषय है बाल्यावस्था की विशेषताएं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि बाल्यावस्था कहते किसे हैं। जब शैशवावस्था समाप्त हो जाती है, जो कि दो साल तक मानी जाती है, तब उसके बाद जो अवस्था प्रारंभ होती है उसे बाल्यावस्था कहा जाता है और इसकी समाप्ति प्यूबर्टी के समय होती है, यानी लगभग तेरह से चौदह साल की अवस्था, जब एक बालक या बालिका में किशोर अवस्था के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। विकासात्मक मनोविज्ञान में childhood को तीन स्टेजेस में बांटा है। अर्ली childhood, जिसे प्री स्कूल एज भी कहा जाता है, मिडिल childhood जिसे स्कूल एज भी कहा जाता है, और एडोलेसेंस यानी किशोर अवस्था। किशोर अवस्था प्यूबर्टी से और वयस्क अवस्था की जो समय है उसको किशोर अवस्था कहा जाएगा। क्योंकि किशोर अवस्था का अध्ययन हम अलग से कर रहे हैं और वैसे भी किशोर अवस्था एक अलग श्रेणी में पड़ आ जाती है, तो हम childhood को केवल बचपन तक ही सीमित रखते हुए इसको हम दो भागों में रख के इसका अध्ययन करेंगे। अर्ली childhood, जिसको कि ज़्यादातर मनोवैज्ञानिकों ने, अध्ययनकर्ताओं ने दो से छः साल तक के अवधि को अर्ली childhood का नाम दिया है, और दूसरा लेट childhood या उत्तर बाल्यावस्था, जिसमें सात से तेरह चौदह साल तक की उम्र के बच्चों को रखा जाता है। अब हम देखेंगे कि बाल्यावस्था में कौन-कौन सी विशेषताएं बच्चों में देखने में आती हैं। तो इसमें जो सबसे पहली विशेषता हम ले रहे हैं वो है इंडिविजुअलिटी, यानी कि व्यक्तिकता। बच्चों में अपनी पहचान स्थापित करने की बहुत इच्छा होती है और जब उनका अपनी शरीर पर नियंत्रण स्थापित होने लगता है तो उन्हें ऐसा लगता है कि मैं अपना स्वयं का काम खुद कर सकता हूँ। और ये जो प्रोसेस है वैसे तो धीरे-धीरे धीरे-धीरे आती है, धीरे-धीरे इस अवस्था में बच्चा पहुँचता है और इस चीज़ पर उसकी जो बायोलॉजिकल मैच्योरिटी है और उसका वातावरण है उसका बहुत प्रभाव पड़ता है। और बच्चे जो हैं अब उन्हें लगता है कि हम अपना सारा काम खुद कर लें और हम अपने लिए जो निर्णय लेने हैं वो भी खुद करें। जैसे अर्ली childhood में बच्चे फिर भी थोड़ा सा पेरेंट्स पे डिपेंडेंट होते हैं और उनकी बात मानते हैं, लेकिन बच्चे जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे वो अधिक स्वतंत्रता की मांग करते हैं, इच्छा करते हैं और अपने कार्य खुद करने में ज़्यादा खुश होते हैं और इसे उनकी इवॉल्विंग कैपेसिटीज़ भी कहा जाता है।
दूसरी जो विशेषता आती है वल्नरेबिलिटी, इसका मतलब है कि जो बच्चे में किसी भी खतरे के प्रति बच्चा जो है ज़्यादा प्रोन हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बच्चे अभी पूरी तरीके से विकसित नहीं हुए होते। जैसे छोटे बच्चे तो अभी चलना ही सीखे हैं, भागना दौड़ना, और अभी उन्हें जो बाहर का वातावरण है उसमें क्या खतरे हो सकते हैं उनकी भी जानकारी नहीं है। दूसरा, उनकी ग्रोइंग एज होती है जिसमें उन्हें उनका शरीर बहुत सारे एडजस्टमेंट कर रहा होता है। और तीसरा, वो बाहर के वातावरण से उनका एक्सपोज़र ज़्यादा ज़्यादा होने लग जाता है, तो उसकी वजह से उन उनको खतरे में आने की संभावना ज़्यादा होती जाती है। और इसी के साथ साथ वातावरण से संबंधित कई खतरे उनके सामने रहते हैं, जैसे वातावरण का प्रदूषण हो गया या प्रॉपर हेल्थ केयर ना मिल पाना। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे रोग होते हैं जो इसी आयु वर्ग में होते हैं। तो ये सब जो हैं, साथ ही साथ माता पिता की गरीबी की जो अभी बच्चा क्योंकि ग्रोइंग एज में है तो जो पोषण है और जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं वो बड़ों पे उतना असर नहीं डालती जितना बच्चों पर असर डालती है, तो उसकी वजह से भी उनको नुकसान पहुंचने का इस समय खतरा ज़्यादा रहता है। तो ये एज जो है उसमें बहुत ज़्यादा खतरे की संभावना रहती है। फिर नेक्स्ट है प्रॉब्लम एज। इस आयु को एक समस्या आयु के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि दो साल से लेके जब हम बारह तेरह तेरह चौदह साल की उम्र की बात कर रहे हैं तो बच्चे इस समय अपना व्यक्तित्व विकसित कर रहे होते हैं, अपनी आइडेंटिटी डेवलप कर रहे होते हैं। वो अब माता पिता की छाया से बाहर निकलने लगते हैं, तो अब उनको नियंत्रित करना पेरेंट्स के लिए थोड़ा सा कठिन होने लगता है। जैसे छोटे बच्चे जो होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा इमोशनल चेंजेस होते हैं, वो बहुत जल्दी रोना धोना, अपनी बातें मनवाना, जिद करना, वो सब दिखाने लगते हैं और पेरेंट्स के लिए ये चीज़ हैंडल करना बहुत मुश्किल होता है। और हर एक एज की अपनी अपनी प्रॉब्लम होती है, हर एक आयु वर्ग में बच्चा जो है तरह तरीके की ऐसी गतिविधियाँ दिखाता है जो माता पिता को समझ में नहीं आती कि उस पर किस तरीके से नियंत्रण करें, तो इस एज को प्रॉब्लम एज भी कहा जाता है। साथ साथ बच्चे अलग अलग तरीके के इमोशंस भी इस समय शो करने लग जाता है। नेक्स्ट स्टेज जो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक आती है वो है अफिलिएशन की, संबंधन की। इस समय बच्चा स्पष्ट रूप से दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध स्थापित करना शुरू करने लगता है, अपनी दोस्ती, अपना जो परिवार का तो वो मेंबर है ही, लेकिन परिवार के अतिरिक्त दूसरे व्यक्तियों से जुड़ाव जो शुरू होता है वो इस एज में होता है, जिसे बच्चे खेलने के लिए अपने साथी ढूँढने लगते हैं। और ये जो शुरुआत की जो अर्ली childhood में इसे प्री गैंग एज कहा जाता है, यानी जब अब बच्चे स्कूल जाने लगे हैं या प्री स्कूल में बच्चों का दाखिला होने लगता है तो उनको स्कूल में भी बच्चे मिलते हैं, बाहर अड़ोस पड़ोस में निकलने लगते हैं, वहाँ भी बच्चे मिलते हैं, तो वो धीरे धीरे अपने एक छोटा सा सोशल ग्रुप बनाने लगते हैं। और जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं तो स्पष्ट रूप से उनका एक गैंग बन जाता है, उनका एक समूह बन जाता है और जिसकी मेंबरशिप हर किसी बच्चे के लिए आसान नहीं होती। और इस तरीके से और जो बच्चे हैं वो अपना गैंग इस तरीके से मेंटेन करते हैं कि जल्दी से वो किसी को स्वीकृति भी नहीं देते। तो ये एक विशेषता इस आयु वर्ग में देखने में आती है। इसके बाद नेक्स्ट है प्लेफुल। जो दो से बारह तेरह साल के बच्चे हैं उनमें खेलने की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है। छोटे जो बच्चे होते हैं वो टॉयज़ के साथ खेलते हैं और उनकी आयु को टॉय एज भी कहा जाता है, क्योंकि आ, उनका जो केंद्रीकरण है वो आ, अपने खिलौनों के आसपास रहता है। और जैसे जैसे वो स्कूल जाना शुरू करते हैं तो थोड़ा सा ये जो झुकाव है ये टॉयज़ की तरफ कम होता है और बच्चे अब असली ग्रुप मेंबर्स के प्रति उनका आकर्षण होता है। और फिर लेट childhood में बच्चे ग्रुप एक्टिविटीज़ में, ग्रुप जो प्लेज होते हैं, जो ग्रुप गेम्स होते हैं, उनमें बच्चे ज़्यादा खेलना पसंद करते हैं। तो ये जो है बच्चों बच्चों की प्रवृत्ति एक सामान्य प्रवृत्ति है खेलना। नेक्स्ट है एक्सप्लोरेटरी एज। एक्सप्लोरेटरी एज से मतलब है कि ये जो आयु है इसमें बच्चा खोजबीन करता है और इस एज को क्यूरियस एज भी कहा जाता है, क्योंकि बच्चा वातावरण के बारे में अधिक से अधिक जानकारी लेने के लिए वो प्रश्न पूछता है और जब थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो मीडिया या और माध्यमों से भी सूचना इकट्ठा करने की कोशिश करता है। साथ ही साथ बच्चे अपने वातावरण पे कंट्रोल करने के लिए अलग अलग विधाओं में पारंगत होते हैं। उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो क्रिएटिव होती हैं, वो अलग अलग आर्ट फॉर्म्स में डांस, स्पोर्ट्स या कुछ आर्ट्स, इस तरीके की एक्टिविटीज़ में भी वो अपना समय व्यतीत करना पसंद करते हैं। नेक्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है फिज़िकल ग्रोथ। इस समय बच्चों में एक शारीरिक विकास का पैटर्न जो है वो थोड़ा सा अलग हो जाता है। जैसे छोटे बच्चे जो होते हैं वो उन पे बहुत ज़्यादा फिज़िकल ग्रोथ नहीं होती, हाइट वेट में बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं आता। लेकिन जब बच्चा दो साल के बाद बच्चे की आयु में हर साल करीब करीब ढाई इंच का हाइट बढ़ती है और पाँच से सात पाउंड वज़न बढ़ता है। और जो बड़े बच्चे होते हैं यानी लेट childhood में, उनमें ये दो से चार इंच की हाइट बढ़ती है और तीन से पाँच पाउंड का वज़न बढ़ता है, यानी अब वो लंबे ज़्यादा हो रहे हैं। और जैसे जैसे एडोलेसेंस की तरफ जाते हैं, यानी बारह तेरह साल की आयु में ग्रोथ स्पर्ट दिखाई देने लगता है, यानी बच्चे की हाइट और वेट में तेज़ी से वृद्धि देखने में आती है। इसके अलावा और भी जो शारीरिक लक्षण, जो बॉडी मास है या जो थिकनेस है, मोटापा है, वो वो सब हर एक बच्चे में अलग-अलग प्रकार से देखने में आता है। इसके बाद हम बात करेंगे ब्रेन डेवलपमेंट की। एक बच्चे में अर्ली childhood में लगभग 90 परसेंट ब्रेन डेवलप हो जाता है और उसकी वजह से इस आयु वर्ग के बच्चों में जो ब्रेन एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत रैपिड रेट से बढ़ रही होती हैं। ये बच्चे जल्दी से कंडीशनिंग कर लेते हैं, बहुत जल्दी जवाब देते हैं, रिफ्लेक्टिव होते हैं, इनकी मेमोरी बहुत शार्प होती है। और इस आयु वर्ग के बच्चे जैसे दो से थोड़ा बड़ा होने के बाद ये बच्चे योजना बनाने भी लगते हैं और ब्रेन रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उसमें बच्चों में परफेक्शन आने लग जाता है। और धीरे धीरे बच्चे जब जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं लेट childhood में लगभग सारी जो योग्यताएँ हैं बच्चे एक्वायर कर लेते हैं और ब्रेन का लगभग पूरी तरीके से विकास हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेक्स अप्रोप्रिएटनेस की। ये भी बालपन की एक विशेषता है। सेक्स अप्रोप्रिएटनेस से मतलब है कि जो जेंडर रोल असाइन है, यानी कि एक लड़का लड़के की तरह और एक लड़की लड़की की तरह रहे और कार्य करे, वो सेक्स रोल टाइपिंग इस आयु वर्ग में होने लगती है। और बच्चे धीरे धीरे अडेप्ट करने लगते हैं कि यदि मैं लड़का हूँ तो मुझे किस तरीके के कपड़े पहनने हैं और यदि मैं लड़की हूँ तो मुझे किस तरीके से तैयार होना है और कपड़े पहनने हैं। और इसके अलावा जो विशेष गतिविधियाँ हैं वो भी वो करने लगते हैं, जैसे उनके खेल अलग प्रकार के हो जाते हैं, वो कार्य अलग ढंग से करने लग जाते हैं। तो ये सब जो अप्रूव्ड सेक्स रोल्स हैं वो बच्चे अडेप्ट करने लगते हैं, जो बाद में उनकी सोशलाइजेशन की प्रोसेस में यूज़ होता है या अप्लाई होता है। और ये बच्चे जो सेक्स अप्रोप्रिएटनेस सीखते हैं उसके तीन तरीके हो सकते हैं। नकल करके, यानी अपने बड़ों को देख के, आइडेंटिफिकेशन जैसा उनसे कहा जा रहा है उस प्रकार से करके, या उनको ट्रेन किया जा रहा है कि आपको इस तरीके से व्यवहार करना है। तो ये जो सेक्स अप्रोप्रिएटनेस होती है उससे बच्चे उनका जो तौर तरीके और कपड़े, चाल ढाल वो सब आ, अपने लिंग के अनुसार होने लग जाता है। नेक्स्ट विशेषता जो आती है वो है समाजीकरण। अब बच्चे धीरे धीरे सामाजिकता की ओर कदम बढ़ा रहे हैं। बच्चे परिवार से निकलकर बाहर के वातावरण में आ रहे हैं, जहाँ स्कूल के साथियों से, टीचर्स से, बाहर पड़ोस में उनका संपर्क बढ़ रहा है। अभी तक अर्ली childhood में बच्चा जो होता है वो ईगोसेंट्रिक होता है, सेल्फ सेंटर्ड होता है, उसका संसार स्वयं तक सीमित होता है। लेकिन जब वो प्री स्कूल में या बाद में दूसरे लोगों के संपर्क में आता है तो उसकी जो आत्मकेंद्रिता है वो धीरे धीरे बाहर की ओर होने लगती है। बच्चा मोर एंड मोर एक्सट्रोवर्ट होने लगता है और उसे बाहर लोगों की कंपनी पसंद आने लगती है, खेलना कूदना पसंद करता है वो। और ये इसी प्रोसेस में वो जो सोसाइटी के नॉर्म्स हैं उनको भी धीरे धीरे अडेप्ट करना शुरू करता है। जो सोशल रूल्स हैं, सामाजिक मानक हैं, नियम हैं, उनका अनुसरण भी करना शुरू करता है और उसमें कन्फर्मिटी आने लगती है। जिस समाज में वो रह रहा है उसके नियमों को धीरे धीरे वो आत्मसात करना सीख जाता है। तो ये थी बाल्यावस्था की विशेषताएं। इसके अलावा भी बाल्यावस्था में कुछ विशेषताएं देखने में आती हैं, जैसे आ, उनका जो मोटर डेवलपमेंट, कॉग्निटिव डेवलपमेंट अलग प्रकार से होता है, पूरी तरीके से विकसित होने लगता है। आ, बच्चे जो हैं आ, वो सेल्फ एक्सप्रेस बहुत हो जाते हैं, अपनी बातें बताने लग जाते हैं। आ, वो चीज़ों में मास्टरी उनको आने लगती है, अपनी एक्टिविटीज़ वो परफेक्टली करने लग जाते हैं। तो ऐसी बहुत सारी विशेषताएं हैं। ये मैंने जो मेन मेन कैरेक्टरिस्टिक्स थी वो आपके सामने डिस्कस करी। अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि बाल्यावस्था में कौन-कौन से विकास होते हैं। अभी के लिए धन्यवाद।